मैं आज आपके सामने एक ऐसी कहानी बताऊ हुआ जो करोना से भरी, देश प्रेम से भरी, साहस से भरी, एक युद्धा की है। उसने अपने देश पे अपने पती को खोया, पुरा परिवार में छावर कर दे हो गया इनका, पर फिर भी चिंता नहीं करी पीछे नियाटी। जय जाट, सभी जाट भाईयों भेनों को नमस्कार। पिछले लगभग एक महीने सेंग शोध कर रहे थे, किसी एक ऐसे वेक्ति के बारे में जिनका नाम लेते वक्त, हमारे अंदर देश बक्ति की भावना थी। और ताज्यूब होता है कि आज के इस युग में, कर युग में ऐसे भी कर्मट वेक्ति हैं जिन्होंने अब स्वार्थ के बिगहर देश की ऐसी सेवा की हूँ। मैं आज आपके सामने एक ऐसी कहानी बता हुआ जो करोना से भरी, देश प्रेम से भरी, साहस से भरी, एक युद्धा की है। और मुझे बड़ी फकर है इस बात को बताते वाप से भाईयों को कि एक जाट है। मैं तो बलकि उनको इस नाम से सम्मानित करना चाहुआ पहली नारी जाट जासूस जिसने अपना जीवन निच्छावर कर दिया इस देश के लिए और कुछ नहीं मांगा। ऐसे बहुत से करांतिकारे जुन्होंने लड़ाई तो लड़ी परदेश से जमीन ले ली, मुरब्बे ली, पैसे ली, पैंचने तक ली। लेकिन इस ओरत ने कुछ ने लिया। तो आईए चलते हैं से वीर विरांगना की कहानी के साथ। भाईयाओं ये इनका नाम था नीरा आ रहे है। इनका जनब 5 मार्च 1902 में उत्तर परदेश मेरट के खेकड़ा गाहों में हुआ। ये चेकी में बता चुके होगी, जाट परिवार में थे, इनके माता-पिता के साम थे, वो इनका एक भाई था। बच्पन में इनके माता-पिता वो बिमारी हो गई थी और लंबे इलाज चला, जिसकी वज़े से इनके उपर कर्द चड़ गया। इनके बाई के उपर और इतना खच करने के बाद भी इनके माता-पिता नहीं बचे ये चल बसे थे। और चुकि कर्द होने की वज़े से सावकार ने इनकी जो घर था और जमीन दोनों खुड़क कर ली। और ये दोनों बच्चे ये नीरा और इसका भाई होता ये सड़क पे आये मारे मारे फिरते रहे। इत्तफाक देखिए इस्वर की चाहा थी। इनको एक हमारे दूसरे महान विभूती जिनको किसी परीचे का मोताजनी चोदरी छोटू चाजुराम जी। जो कि एक कलकत्य के बहुत बड़े विपारी थे। उनके ये संपर्क में आये और इनकी वेथा को सुनकर सेट जी जैसे की दानवीर हम जानते हैं। उन्होंने बहुत से दान किया हैं। सर चाजुराम, सेट चाजुराम भी कह सकते हैं। उन्होंने इन दोनों बच्चों को गोद ले लिया। और गोद लेके इनकी पढ़ाई उडाई का पुरा खर्चा किया। और खच्चा करने के बाद, उन्होंने इनकी शादी में कराई, और जो इनकी शादी हुई थी, वो एक पुलिस अफसर थे, लेकिन सब चाजुराम जी को नहीं पता था, कि वो CID में थे, उनके साथ, जो इनकी शादी हुई, तो में टाइम पे क्या हुआ था, ये, इनका कुछ शादी से पहले का जो टाइम था, जब ये शी वाज अंडर एजुकेशन पढ़ रही थी, तो जैसे कि मैंने बताया, आपको सर चाजुराम जो थे, वो दानुमीर थे और सभी भाईयों की मदद बहुत करते थे, तो इमें एक शंखला में नाम ओड़े रहें भगत सिंग का, उस टाइम भगत सिंग के भी पीछे पुलिस लगी थी, और उनको शेल्टर दिया हुआ था, सर चाजुराम ने, उनके विचार से परवावित होके, नीरा जो देश भक्त बनी, और जो है, उनकी एक करांतिकारी जो है साथी, सुशिला भाबी जो की भगत सि इनके साथ थी, वो भी यहां पढ़ती थी, तो उनके विचारों से इनके चाप पड़ी, और वहां से देश भक्त का, इनका जज़वा जागा, और इनके आगे चला, अच्छा, यहां क्या होता है, कि मीनवाइल प्रकरती का विदान देखिए, क्योंकि बगवान जब कुछ चारता है, तो अपने बच्चों को पहले इशारा कर देता है, एक बार क्या हुआ, इनको तैरना आता था निराजी को, और यह पिकनिक मनाने के लिए समुंदर के नारे गई हुई थी, तो इनको पहले नहीं तैरी थी, समुंदर में, छोटे मोटे नदी बदी में तैरी हु तब जान बचाई, तो जो उनको बचा निया गया, तो उनको पुचा जी आप कोन हो, तो वहाँ पर निराजी शौक हुई कि वो सुवास्चंदर बोश थे, जिन्नों उनका जीवन बचाया था, और वहाँ से जब उनका, जी मैं आपका कैसे धन्ना आत करूं, तो सुवास् सुवास्चंदर बोश की धरम बहन बन गई थे, उनके कोंटेक्ट में आई थे, अब चोके हम बताया कि जैसे कि इनकी पूरी जुम्यवारी सर्चाजुनाम ने लेकिती, जिनके बताने के लिए को वोनीतने पैसे वाले थे, उन्होंने कहा रिस्टा एक पुलिस के जो अफ नीरा को एक बड़ी ताज्जुवाली बात पता लगी कि उन दिनों उनके पती जनन जन्दाज जो है वो जासुसी करें ते राजा मेंदर परताप की, ये भी जाट थे, राजा थे, अलीगड से, अतरस से, तो उनके इनको जब नोनाया ते उन्होंनों उसको कहा कि बई पत्तारियों की जो है मुखवरी अंगरी जो को ना करें लेकिन वो नहीं माने उन्होंने का इनके पती की जो वर्डिंग है जो बताया जाता है लिखा है हमारी लेकक ने कि वही पैसा होगा तो बहुत सी पतनिया जाएंगी इस बात से अगहात होकर नीरा जी ने अपने पती का त्यार कर दिया अग उस टाइम पे आप जानते हैं सेकिंड वर्ड बार शुरू उचुकी जी नीरा के बहुत से रिष्टेदराजाज इंद पोज़े में शामिल हो गए थे नेता जी ने एक रानिक जहासी रेजिमेंट बनाई थी यह सुनकर नीरा जी खुशी को है उनका ठीकाना नीरा जी के मुझ भले भाई को राम सिंग जी थे उनको इच्छा जताई तो वो इनको सुभास्चंदर बोस्ट जो कि इनको पहले से जानते थे उनको जाके वहां पर राणि जासे रेजेंट में शामिल करा दिय और नेता जीन इनको अंग्रेज जोकी जासूसी का कारेबार समाला और उनको इभी कहा कि अगर अंग्रेज तो से पकड़े याओगी तो बहुत यातना होगी तो इस सच्छा तो आतम अत्ता करना परजिंद ना पकड़े जाना ऐसे ही एक ओपरेशन के दोरान इनके साथी पकड़े गए थे पर यह भागने में कामियाव हो गई थी जोकि उनको इंटेरोकट किया जा रहा था चावनी के अंदर तो महापरिन अपने दूसरे साथे से मिलके इसका नाम राजमनी देवी था उस पे भापर जासूसी करके अंदर जाके अपने साथी को तो चुटा लि नीरा आर्या को जाकता है अब इसके बाद क्या हुआ इनकी मैनत को देखते हुए यांकी इमानदारी को देखते हुए सास को देखते हुए नेता जी ने अपने पास रख लिया कि अपने नीजी उसमें एक दिन नेता जी टेंट में सोवे हुए थे रात का पहरता नीरा जो तो मैं आपको बताना चाहूँँगा, नेता जी पे दो लाग का कैश इनाम रख दिया था अंग्रे जुनी, तो नेरा ने का भी तुम यहां क्या कर रहे हो, तो उसने का भी मैं नेता जी को मार देता हूं, दो लाग मिलेंगे, हम खाये पेंगे, हमारे बच्चे अमीर हो तो नेता जी की तरफ बढ़े, तो नेरा ने अपने संगीन, राइफल के संगीन सुस्पर वार किया, वार कड़ा जब हुआ, तो उसने दो फायर की, एक नेरा जी के कान के साथ से चला गया, एक उनकी गले से ठाच उटतावा निकल गया, जिसमें यह जखमी हो गई, और ज जब देखा नेता जी ने की ऐसे से हुआ है, तब नेता जी अपने कार में सोय, नेरा जी को लेकर ऑस्कितल गए, और इनका उलाज कराया, तब पूरी बात पता होने पर नेता जी ने नेरा अर्वे को हास्वशन दिया, कि तुम आज से नागिन कहलाओगी, तुमने अपने पती के इत्या कर दी, परंतु देश भक्ती का जब नाम आएगा, तो तुमारा नाम सरुपरे लिया जाएगा, और तुमारा नाम लाल के लिए के ओपर लिख्या जाएगा, शही दो में, उसके बाद इसकी क्वीरता को देखे, नेता जी नेम को राणी जैसी रेजिमेंट क हेड बना दिया, कप्तान बना दिया गया, कई ऐसी ओपरेशन किये, उसमें एक अंडेमान निको बार पे असम में जब नेता जी की फोज जीत की थी, आप जानतें जैसे की, और थोड़े दिन बाद जब अमरिका ने हमला किया जपान पे, तो जपान खुद ऐसा है हो गया, वो पूरे तनमान धन से नेता जी की फोज का, जो हजाद फोज की, उसकी मदद नहीं कर पाए, तो उन्हें पीछे अटना पड़ा, इसी दर्मियान जो है, ये नीरा जी आरे जी पकड़ी गई, और देखिया आप कमाल, इनको नीरा जी को एक स्पेशल ट्रीट्मेंट देत वह एंगरे जोने काला पानी भेजा, ट्रीट्मेंट क्या मैं इनको परिशान करने के लिए, वहां इनको नारी तरह इतनी आतना दी गई, कि उसका वर्नन मैं जाद आपके सामने नहीं कर पाऊंगा, क्योंकि मैं खुदी, बोल नहीं पाऊंगा, लेकिन फिर भी नीरा जी अपना कोई भी बेदवाव, बेद जो है, यह मतलो राज, अजादिन फोज का नहीं बताएं, हंगरे तो ने पुच्छा बताओ, अजाओ, नेता जी खाएं, तो उनका जो प्लेन में मारे गए, उनका नहीं हो जिन्दा है, उनका हो जिन्दा है, पर मेरे दिल में जिन्दा मेरी आत्मा में जिन्दा है, इनको पताते हैं कि एक हाथ से बांध के लटका दिया जाता था, रात रात बर परिशान किया जाता था, गोल चक्कर पे बांध के लोगो गुमाया जाता था, और जब वो इनसे कुछ ने निकाल सके एंगरे, तो नोंने क्या क्या, इनको चारण बार बार करती थी तो ओम के चारण को वह भी समझते थे इट मींस कि वह भी हमारे हिंदु बाई जैसे जो कुछ है उनको उनकी भास्या समय में आगी तो नहीं भास से दो अधिवासी जो थोड़े बत पड़े लिखे उनको बुला के नीरा से बात कराई तो नीरा जी उनको समझाया ऐसे से बात है तो उन्होंने नीरा जी के लिए नाव बनाई और नाव में खाना रख्या और उनका भी आप इस नाव में बैठके इंदुस्तान चली जा तो वहां नीरा जी नाव चलाते जलाते हैदराबाद या आप यह कह सकते कहीं भी इसके पास मोची चि तो इस समय चो कि यह पचास साल के असपास हो चुकी थी जह सेंतालिस जो या बजाद वाजिस दो उन्निस दो का जनम नारी जी का इसका नीरा जी का शरीप जो है दुबला पतला हो गया था तो वहाना उन्होंने खाली जमीन पे जोबरी डाल ली और उर उस्ट्रमें देश जिहादिया उनकी कई बार टोकरी भी गिराई उनकी पिटाई करीब लेकिन नीरा जी ने तिलग नहीं अटाया तो वहां के एक आरे समाज मंदिर में इनका आज भी समान रखा है उससे बात पता लगी वोता क्या है कि बाद में एक बार उने गाउं आई वहाए करांती का र नहीं है वह फिर वापिस हैदराबाद चली गई और देखिये कमाल की बात है थैदराबाद पर शासरीन की वह जोपड़ी भी तोड़ दी जो एक जमीन पर इननों बढ़ाई थी अब आप जानते है यह और भी बुटी हो चुकी थी इनको तेज बुकारता बहुत यह गिरी देखिए एक हमारे परसिद लेखक है जाट भाई दामा थेजपाल सिंग धामा इनकी एक नौन पर फिलम भी बनी है पदमावत उसमार चाहे तो पदमावत सुने जर नंबरिंग आती राइटर ने लेजपाल जिन का इंसेन की मुलाकात हो गई और MF हुसेन के बारे में भी अब पतिजनल टिपनी जो भारत माता पर की थी इनका नारा इस ने तेजपाल धामा जी ने उठाया था आप देखिए नीरा जी की मदद जो यहां पर दो वेक्ति करते हैं जो अंजान है तेजपाल धामा और उनकी पतनी मदू धामा हस्पताल में दाकिल कराया उनकी एक ए प्रूफ देखे नेता जी के साथ सारी स्टोरी लिखी और उन्हें के उपर एक किताब भी लिखी है आप चाहे तो पढ़ सकते हैं उसके बाद इनका जो निधन है वो 26 जुलाई 1908 में को बड़ी उमर में हुई हुआ और देखिए हमारी सरकार बड़े दुख से कहना इनका जो शव था पस्पताल के बाहर रख दिया जब दामाजी को पता लगे तो दामाजी और उपने 5-10 आदमी को पतनी को इनके शव को लिया और इनका सम्मान पूरवक अंतिम संसकार किया आज भी यदि आप इस की कुष्टी करना चाहें तो उनकी अस्थिकलस डायरी प दिखाये जाते हैं यदि आप चाहे तो जा सकते हैं तो यह थी कहानी हमारी ऐसी बहन जाट बहन की जिसने पने देश पे अपने पती को खोया पुरा परिवार मुचावर कर दो गया इनका पर फिर भी चिंता नहीं करी पीछे नियटी बलीदान दिया मैं सलाम करता हूं एस तो भाईयों इसी परकार यह जो हिस्ट्री है विरांगनागी मैं आपके सामने लेकर आया हूं आपसे निविदान आपकी जानकरे में कोई और ऐसी हिस्ट्री ओ किसी भी महान जाट भाई की चाहों किसी उसमें हो धरम में हिंदु जाट सिक्स जाट जैन जाट क्रिष्चन चाह myślen a तो हमें लिख्किये जिए कमेंट करें साथ सात हमें कामोर कर रहे है आज कर एक डिरेक्ट्री बना रहे हैं जिसमें सभी जाट्टों के य्डर्स दे दे रहे हैं तो आप से निवेदर कमेंट अवश्य करें अपने एड्रस फोन नंबर और यदि कोई ऐसी तुरूटीस में रह गई हो या कोई जैसे कि पीछे हमारे पास मेरे पास लंदन से फोन आया वो हमारा मुसलिम जाडवाई था पाकिस्तान का मैंने पीछे वीडियो मना उसके अंदर जिकर किया था कि प्रॉफिट मुहम्मद से मुसलिमानों का विस्तार हुए उन्हों ने उल्टा है समझ लिया कि प्रॉफिट मुहम्मद ने मुसलिम धरम की शुरुवात किये नहीं लेकिन उससे पहले मुसलिम धरम था पर छोटे सेरी में था इनके बहुत से प्रॉफिट पहले हुए थे लेकिन ये आखरी प्रॉफिट थे मुहम्मद साथ उन्होंने कहा ये कुरान है आप पढ़िए इससे पहले जो किताब चोड़ कि इस पूरा इसी को अपनाए जीवन में उसका बाद फिर बाद में मुसलिम दर्म का जो भाई थे ये इनका विस्त सकते हैं तो भाई योगर को तुरुटियों को मुझे भी आप जिसे भाई बताते हैं तो शमा करें और कोई भी ऐसी बात है जो आप चात्ते हो कि हमारे जाट भाई जाने अच्छा एक बात हो सुनिए मेरे पास से भी मैसेज आया है कमेंट आया है इसराइल से मुझे जैजाट धन्यवाद